जय श्री कृष्णा दोस्तों B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, हमारी प्रकृति में बहुत बड़े रहस्य भरे हुए हैं। प्रकृति पूरी रहस्यों से भरी हुई है। हमारी वनस्पतियों में हज़ारों पौधे ऐसे हैं जिनका प्रयोग परिवार की सुरक्षा के लिए, परिवार की रक्षा के लिए, धन वृद्धि के लिए किया जाता है। दोस्तों, ऐसी एक वनस्पति का हम आपको नाम बता रहे हैं जिसे आप कटेरी कहते हैं। उसके अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम हैं। आप ग्रामीण इलाकों में जाते हैं तो ये कटेरी का पौधा आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें कांटे होते हैं झाड़ी में। इसके जो है तीन प्रकार की वनस्पति होती हैं। एक में नीले फूल आते हैं, एक में पीले फूल आते हैं और एक सफ़ेद फूलों वाली भी होती है। दोस्तों, नीले फूलों वाली का कोई खास महत्व नहीं रहता। पीले फूलों वाली कटेरी भी पूजा पाठ में, कई उपाय में, तंत्र मंत्रों में प्रयोग किया जाता है। पर जो विशेष प्रयोग होता है वो सफ़ेद फूलों वाली कटेरी का होता है। सफ़ेद फूलों वाली कटेरी बहुत दुर्लभ होती है। कहा जाता है जिस स्थान पर धन गड़ा होता है उस स्थान पर जो कटेरी में फूल आते हैं वो सफ़ेद फूल होते हैं। हमेशा धन के स्थान पर या कोई चमार चमत्कारिक कोई प्राकृतिक शक्ति जिस स्थान पर होती है उस जगह पर, या शमशान के आसपास कटेरी मिलेगी उसमें सफ़ेद फूल आएँगे, या मंदिरों के तीर्थ स्थान पर जो कटेरी मिलेगी उसमें सफ़ेद फूल आते हैं। इस फूल का एक विशेष महत्व रहता है। इस फूलों का महत्व इतना रहता है, सफ़ेद कटेरी के नीचे अगर जमीन खोदेंगे तो आपको कुछ ना कुछ रहस्य अवश्य मिलेगा। अगर शुक्रवार के दिन सफ़ेद कटेरी के फूल को लेकर के माता लक्ष्मी को चढ़ाया जाए, ओम श्रीम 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 नमः इस मंत्र के द्वारा चढ़ाया जाए तो माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती है। अगर सफेद कटेरी की जड़ को लेकर के बीमार व्यक्ति के सिराने की तरफ तकिए के नीचे रख दिया जाए तो धीरे धीरे बीमारी दूर होने लग जाती है। अगर तंत्र मंत्र का असर है तो तंत्र मंत्र का असर कम होने लग जाता है। दोस्तों, अगर इसकी जड़ को लाल कपड़े में छोटा सा टुकड़ा लेकर के सिंदूर लगा करके तिजोरी में रख लिया जाए तो धन की बरकत बढ़ती है। अगर अपने दरवाजे पर लटका दिया जाए तो घर के अंदर से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। व्यापार स्थल में लगाया जाए तो व्यापार चलने लग जाता है।
इसलिए सफ़ेद कटेरी का पौधा कहीं मिल जाता है तो उसकी जड़ ज़रूर प्राप्त करें, पर ध्यान रखें थोड़ी सावधानी से उखाड़ें, क्योंकि जहाँ पर धन होता है वहाँ पर सर्प भी होता है, क्योंकि माया का सर्प होता है। इसलिए कोशिश करें उसे ऊपर से उखाड़ लें, ये नहीं कि उसकी खुदाई शुरू करें, और सावधानी से करें। पहले उसे प्रार्थना करें, आज्ञा लेकर के तब उसका प्रयोग करें। फूल तो बाकी आप ले ही सकते हैं। ये हमने वनस्पति की जानकारी दी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री।